साल 2021 की मच अवेटेट फिल्मों में से आप्ट सिधात मलोत्रा की फिल्म शेर्शा रिलीज हो गई है इस फिल्म में सिधात मलोत्रा के साथ कियारा अडवानी की जोड़ी नजर आएगी ये फिल्म कार्गिल युद में शहीद हुए कैपٹरिन विक्रम भत्रा की रियर लाइफ से इंस्पा Yard हम आपको बता दे कि कैप्रिन भत्रा को कार्गिल युद में शानदार पराकरम के लिए मरनो प्रांथ परमवीर चक्र से नवाजा गया था इस युद में कैप्रिन भत्रा जिस साथी सैनिक यश्पाल शर्मा को बताते हुए शहीद हुए थे उसका किरदार आक्टर प्रनय पचोरी निभा रहे हैं फिल्म शेर्शा के नाम पर बात करते हुए प्रनय पचोरी कहते हैं कि युद में दुश्मन हमारे सैनिकों को पहचान नहीं पाई इसलिए हर सिपाही को एक मिलिटरी कोड नेम दिया जाता है और उसी क्रम में विक्रम भत्रा जी को शेर्शा कोड का नाम दिया गया था और इसलिए इस फिल्म का नाम शेर्शा रखा गया है प्रणय ने अपने दिल की बात जाहिर करते हुए कहा कि मुझे लगता है कि आप्टर देश का हीरो नहीं होता है देश का असली हीरो सैनिक होता है चूँकि असली काम और असली बलिदान तो सैनिक देते हैं इस रियल लाइफ हीरो के सामने हम रील लाइफ हीरो कुछ भी नहीं है इसलिए मुझे लगता है कि हमारे स्यानिकों पर और फिल्में बननी चाहिए तोकि ऐसी फिल्में ही देश के लोगों में देश भक्ति की भावना पैता करती है ऐसे ही देश विदेश की अपडेट्स के लिए जुड़े रहे हमारे साथ समाचार नगरी में धन्यवाद